स्वागत है आपका Trader's Point के और एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम करने वाले हैं PVR Share का technical analysis और अंत में देखेंगे कि इस शेयर को खरीदने का बेस्ट लेवल कौन सा रहेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हम कोई भी शेयर का सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स जानने से पहले उस शेयर का ट्रेंड देखते हैं। तो अगर हम इस शेयर का ट्रेंड देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 52 वीक लो बनाने के बाद ये शेयर कंटिन्यूस अप ट्रेंड में ही जा रहा है। भले ये थोड़ा स्लो जा रहा है, और ये स्लो क्यों जा रहा है ये सभी को पता है, क्योंकि कोविड का सबसे ज़्यादा असर PVR cinemas, आइनॉक्स लेजर और जो भी होटल और टूरिज्म वाले शेयर थे उनके ऊपर ही हुआ था। इसलिए ये शेयर जा रहा तो है अप ट्रेंड में, पर थोड़ा स्लो जा रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो हायर हाइज बना रहा है ये शेयर कंटिन्यूसली और लोज भी जो बन रहे हैं वो हाई बन रहे हैं। तो हम कह सकते हैं ये अप ट्रेंड में जा रहा है पर थोड़ा स्लो जा रहा है। अगर हम इस शेयर के रेजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर दो इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। जो फर्स्ट रेजिस्टेंस है वो है 1500 और 22 का लेवल, और जो सेकंड इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है 1500 और 79 का लेवल। दोस्तों अब हम इस शेयर में देख लेते हैं इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल, और हम यहाँ ही देखेंगे कि इस शेयर को बाय करने के लिए बेस्ट प्राइस कौन सा रहेगा। तो अगर हम सपोर्ट की बात करें तो ये वाला जो ट्रेंड लाइन है, ये लाइन इस शेयर के लिए एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट का रोल प्ले कर रही है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हो जब इस शेयर में पहली बार गिरावट आई थी तब इस शेयर ने इसी लाइन पे सपोर्ट लिया था। फिर जब तेज़ी के बाद वापस गिरावट आई तभी वापस इस शेयर ने इस जोन में मल्टी टाइम सपोर्ट लिया और फिर थर्ड टाइम इधर, और अभी भी आप करंटली देखो तो ये शेयर अपने सपोर्ट के इधर ही ट्रेड कर रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो एकदम इस शेयर ने सपोर्ट के इधर ही क्लोजिंग दिया है। तो अगर हम बात करें बाइंग की तो यहाँ पर आप बाय कर सकते हो क्योंकि ये शेयर अपने सपोर्ट के एकदम करीब आ चुका है। पर यहाँ पर एक बहुत बड़ा रिस्क रहता है दोस्तों, वो रिस्क आप स्टॉप लॉस लगा के सॉल्व कर सकते हो कि अगर इस शेयर ने अपना सपोर्ट तोड़ दिया तो इस शेयर में एक बहुत बड़ी गिरावट आने की संभावना रहेगी। तो यहाँ पर आपके पास और एक ऑप्शन है, अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस तोड़ता है 1577 का लेवल, ये वाला रेजिस्टेंस, तो भी इसमें एक अच्छी तेज़ी आएगी, तो आप तभी भी इस शेयर को बाय कर सकते हो। तो आपके पास दो ऑप्शन है। फर्स्ट तो अगर आपको ये शेयर सपोर्ट के इधर खरीदना है, या अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस तोड़ के एक अपसाइड मूवमेंट दिखाता है तभी आपको खरीदना है। पर अगर आप सपोर्ट के इधर खरीदोगे और ये शेयर अपना सपोर्ट तोड़ देता है तो इस शेयर में एक बहुत बड़ी गिरावट आएगी। इसके लिए स्टॉप लॉस लगाना यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों ये शेयर खरीदने के लिए, बाय करने के लिए मेरा कोई भी पर्सनल रिकमेंडेशन नहीं है, क्योंकि मुझे अभी भी लगता है कि PVR cinemas कोविड के वजह से थोड़ा अंडर परफॉर्म करेगा। इसके लिए कंपनी फाइव स्टार है, कंपनी के फंडामेंटल्स भी अच्छे हैं, पर मुझे ये अभी पसंद क्यों नहीं है, एक ही रीज़न है, कोरोना की वजह से। तो आपको बाय करना है तो आपकी मर्जी, इसके लिए मैं इस शेयर में कोई भी मेरा टारगेट नहीं दूंगा। बाय करने के लिए दो चीज़ इंपॉर्टेंट रहती है, एक तो जब वो शेयर सपोर्ट के करीब आए या दूसरा रेजिस्टेंस तोड़े तभी। तो मैंने वो दोनों कंडीशंस आपको बता दी है। और जब तक पूरा कोरोना का सिचुएशन इंडिया में पूरी तरह से इम्प्रूव नहीं हो जाता तब तक ये शेयर में मैं निवेश नहीं करूँगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। इस सबसे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। और दोस्तों, इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की एडवाइस, सलाह नहीं है। आप कुछ भी डिसीजन लो तो अपना रिसर्च करो, अपना एनालिसिस करो। धन्यवाद।